नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। कृष्ण बिहारी नूर की एक गज़ल है, बड़ी मशहूर गज़ल है कि ज़िंदगी से बड़ी कोई सजा ही नहीं और जुर्म क्या है पता ही नहीं। लेकिन इसका इसकी इसका एक अंतरा है, वो है कि सच घटे या बढ़े तो सच ना रहे, यानी सच उतना ही रहता है। सच घटे या बढ़े तो सच ना रहे और झूठ की तो कोई इंतहा ही नहीं है। कृष्ण बिहारी नूर ने जो लिखा वो अरविंद केजरीवाल की कुल मिलाकर के अगर हम पॉलिटिक्स का आकलन करें, इनके तौर तरीकों का, इनके झूठों का, इनके पाखंड का, तो कुल जो एक दृश्य निकलता है वो यही है कि झूठ की राजनीति की कोई इंतहा ही नहीं है, कोई सीमा ही नहीं है। इस्तीफा देने का नाटक कर रहे हैं कि साहब दो दिन के भीतर मैं इस्तीफा दे दूँगा और दिल्ली को नया मुख्यमंत्री मिल जाएगा। और ये भी कह रहे हैं कि मैं दिल्ली की जनता के बीच में जाऊँगा, ये पूछूँगा कि मैं भ्रष्टाचारी हूँ या नहीं हूँ। केजरीवाल जी, पहली बात तो ये है कि इस्तीफा देने का फैसला करते करते वो जो एक गाना है कि हुजूर आते आते बहुत देर कर दी, तो छह महीने बाद आपको सूझा कि इस्तीफा दे ही देना चाहिए। जिस समय 21 मार्च को गिरफ्तारी हुई थी, अगर नैतिकता थोड़ी बहुत बची थी, शर्म लिहाज थोड़ी बहुत बची थी और राजनीति के जो तय मानदंड हैं उनमें अगर थोड़ा बहुत कहीं भरोसा था या लोक लिहाज थी, तो जैसे ही गिरफ्तारी हो रही थी वैसे ही उसी हाथ से इस्तीफा लिखते और ईडी से कहते कि साहब मुझे राजभवन तक जाना है, मुझे एलजी तक मिलना है ताकि मैं अपने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकूँ और नए मुख्यमंत्री का रास्ता साफ कर सकूँ।
लेकिन उस समय तो आपने इस्तीफा दिया नहीं। आप न केवल ईडी की कस्टडी में रहे, एक अप्रैल को जब न्यायिक हिरासत में भेज दिए गए तिहाड़, तो उसके बाद भी इस्तीफा नहीं दिया। इस्तीफा दे सकते थे, नहीं दिया। और दूसरे दलों से भी ये कहते रहे कि साहब ये जो गैर भाजपा मुख्यमंत्रियों की गिरफ्तारी होती है उनको इस्तीफा नहीं देना चाहिए, क्योंकि मोदी जी यही चाहते हैं कि हम इस्तीफा दे दें। इन्होंने कितने बड़े-बड़े झूठ बोले हैं, किस तरह की अनैतिकता दिखाई है, किस तरह इनका नैतिक और राजनीतिक पतन हुआ है, ये इनका उदाहरण इस केस में पराकाष्ठा है। और अब ये कहना कि साहब दिल्ली की जनता ही अब तय करे कि मैं भ्रष्टाचारी हूँ या नहीं हूँ, मेरे पास वैसे इसका भी जवाब है। अगर जनता ही तय करे कि कोई भ्रष्टाचारी है या नहीं है, तो फिर इस देश में ना तो ईडी की जरूरत है, ना सीबीआई की जरूरत है, ना इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की जरूरत है, ना एनआईए की जरूरत है। फिर तो जनता ही तय कर देगी कि तुमने भ्रष्टाचार किया है कि नहीं किया है। फिर अदालतों की क्या जरूरत है, अदालतों पर ताला ठोक दो सब पर। दूसरी बात यह है कि जो लोकसभा के चुनाव हुए थे जिसमें इनको 21 दिन की अंतरिम बेल मिली थी सुप्रीम कोर्ट से कि जाइए आप अपनी पार्टी के प्रत्याशियों के लिए प्रचार करिए, उस समय इन्होंने क्या कहा था दिल्ली में? इन्होंने कहा था कि जेल के खिलाफ वोट दीजिए, यानी मोदी सरकार ने मुझे जेल भेजा है, इसके खिलाफ आप लोग वोट करिए। क्या नतीजा रहा? दिल्ली की जनता ने क्या, अगर आप यही चाहते थे कि मुझे जेल भेजा है सरकार ने या मोदी जी ने या भारतीय जनता पार्टी ने, अदालत ने नहीं, एजेंसियों ने नहीं, जिनको जिन्होंने गिरफ्तार किया था और आरोप पत्र अदालत के सामने पेश किया था और अदालत ने फैसला किया था कि इनको जेल भेजा जाए, ये कहते हैं कि मोदी जी ने मुझे जेल भेजा, क्योंकि राजनीतिक माइलेज तो वहीं से मिलता है, सहानुभूति तो लोगों की वहीं से मिलती है, यही कहने से मिलती है। तो इन्होंने ये एक तरकीब लगाई। और यही नहीं, जितने भी गिरफ्तार होते हैं, जिनके खिलाफ भी भ्रष्टाचार के, घोटालों के या दूसरे अपराधों के, मनी लॉन्ड्रिंग से लेकर के तमाम जितना भी कदाचार भ्रष्टाचार है उसकी कार्रवाइयां होती हैं, तो ये लोग यही प्ली देते हैं कि जी राजनीतिक बदले की भावना से हमें गिरफ्तार किया जा रहा, हमारे पीछे एजेंसियां लगाई जा रही हैं। तो उस समय केजरीवाल जी बताइए, दिल्ली की जनता ने जो आप कह रहे थे उस पर अपनी सहमति की मोहर लगाई या असहमति की मोहर लगाई? यानी अगर मोदी जी ने आपको जेल भेजा था तो दिल्ली की जनता ने तो आपको वोट नहीं दिया। इसका मतलब ये है कि दिल्ली की जनता भी मानती है कि आपने भ्रष्टाचार किया है और आपको सही जेल भेजा गया है। और ये अकेले दिल्ली में नहीं लड़ रहे थे, ये पंजाब की सभी तेरह सीटों पर लड़ रहे थे, ये हरियाणा की कुरुक्षेत्र सीट पर लड़ रहे थे, गुजरात की भरूच और भावनगर सीट पर लड़ रहे थे, दिल्ली की भी चार सीटों पर चुनाव लड़ रहे थे और कांग्रेस के साथ मिलकर के चुनाव लड़ रहे थे। पंजाब में तो खैर वो भी तेरह सीटों पर लड़े और ये भी तेरह सीटों पर लड़े, <clears throat> पर बाकी सीटों पर बाकी राज्यों में मिलजुल करके लड़ रहे थे। इसके बावजूद, यानी कांग्रेस के साथ मिलकर लड़ने के बावजूद, अगर जनता ने आपको रिजेक्ट कर दिया और आपकी बात पर भरोसा नहीं किया कि साहब राजनीतिक बदले की भावना से मोदी जी ने मुझे जेल में डाल दिया, तो इसके बाद भी आप अगर इस तरह की बातें कहें कि जनता तय करे, दिल्ली की जनता तय करे कि मैं भ्रष्टाचारी हूं या नहीं हूं, और दिल्ली की ही जनता छोड़ दीजिए साहब, गुजरात की जनता ने भी इनको रिजेक्ट किया, हरियाणा की जनता ने भी रिजेक्ट किया। इसके अलावा दिसंबर 2023 में जो विधानसभा चुनाव हुए थे पांच राज्यों में, उनमें से तीन राज्यों में इन्होंने 205 कैंडिडेट खड़े किए थे, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। सबकी जमानतें ही जब्त नहीं हुई थी, नोटा से भी 50% कम वोट मिले थे इनके प्रत्याशियों को। अरविंद केजरीवाल ने इस्तीफा देने का फैसला क्यों किया है? मैंने लिखा है, सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या किया। राजनीति में, सार्वजनिक जीवन में कुछ लोक लिहाज होती है, कुछ शर्म होती है, कुछ नैतिकता होती है, कुछ आदर्श होते हैं, कुछ सिद्धांत होते हैं।
और अगर आप बेशर्मी पर उतर आए, कुतर्कों पर उतर आए, आप भ्रष्टाचार करते हुए पकड़े जा रहे हैं, मनी ट्रेल मिल रहा है और आप लगातार जनता की आँखों में धूल झोंकने की कोशिश कर रहे हैं, ये कहकर के अरे मनीष सिसोदिया को तो भारत रत्न दिया जाना चाहिए था, क्योंकि उन्होंने तो शिक्षा जगत में क्रांति कर दी। ऐसे व्यक्ति से तो मोदी जी को बुला करके मार्गदर्शन लेना चाहिए कि शिक्षा के क्षेत्र में उन्होंने क्या कमाल का काम किया है। ये एक्चुअल में ऐसी जमात है पॉलिटिक्स की जो या तो जनता को बुद्धू समझती है, बेवकूफ समझती है और अपने को बहुत ही शाना और चतुर सुजान समझती है। उनको पता नहीं है कि शिक्षा मंत्री रहते हुए उन्होंने जो कारनामे किए हैं उसकी भी जांच पड़ताल शुरू हो चुकी है। जो कमरे वमरे बनवाए गए हैं उसमें भी टॉयलेट को कमरे बता करके तीस तीस पैंतीस पैंतीस बत्तीस बत्तीस लाख रुपए का जो है बिल बना दिया गया, उसकी अलग से जांच हो रही है। लेकिन शराब घोटाला शिक्षा मंत्रालय के तहत नहीं हुआ है। आबकारी मंत्री के तौर पर उन्होंने जो नई आबकारी नीति बनाई थी साउथ ग्रुप के कहने पर या जो जैसी वो चाहते थे वैसी जो नई आबकारी नीति बना करके लागू की थी, उसमें जो भ्रष्टाचार हुआ है और 100 करोड़ का तो सीधे सीधे था, बाद में अदालत में ही ये तथ्य आया कि 338 करोड़ रुपए का लेन देन सामने आ चुका है। और अगर हम होम मिनिस्ट्री की जानकारी साझा करें आपसे, तो होम मिनिस्ट्री ने तो इस पूरे शराब घोटाले को कई सौ करोड़ का बताया है। दिल्ली में जब जब ये आम लोकसभा चुनाव हो रहे थे पूरे देश में, तो दिल्ली चुनाव प्रचार के दौरान अमित शाह के ऑफिस ने जो जानकारी साझा की थी वो जरा आप भी देख लीजिए। ऑफिस ऑफ अमित शाह, और इसमें क्या जानकारी दी गई है? इसमें बताया गया है केजरीवाल के घोटाले, 2875 करोड़ का शराब घोटाला, 2875 करोड़ का, आप समझ लीजिए कि करीब करीब तीन करोड़, तीन, तीन हजार करोड़ का ही समझ लीजिए, फिर अठहत्तर हजार करोड़ का जल बोर्ड घोटाला, पाँच हजार करोड़ का क्लासरूम निर्माण घोटाला, एक हजार करोड़ का नकली दवाइयों का घोटाला, चार हजार करोड़ का लैब एक्सरे घोटाला, 1850 करोड़ का गाड़ियों में पैनिक बटन का घोटाला, एक हजार करोड़ का बस खरीदी में घोटाला, 125 करोड़ का शीश महल घोटाला। और इसमें यह जानकारी दी गई थी, अरे केजरीवाल जी अभी तो सिर्फ शराब घोटाले की जांच हुई है, सात घोटालों की जांच तो बाकी है। At the rate Amit Shah. ये जानकारी लोकसभा चुनाव के दौरान सामने आई थी साहब। तो अरविंद केजरीवाल, दिल्ली की जनता क्या ये समझ रही, क्या इतनी आप नासमझ मानते हैं कि आप छह महीने तक तिहाड़ जेल में रहेंगे, मुख्यमंत्री बनकर के बैठे रहेंगे? दिल्ली की जितनी आकांक्षाएं थी, जनता की जितनी उम्मीदें थी आपसे, जो सोच करके आपको मुख्यमंत्री बनाया था, आपने सारे मंसूबों पर ना केवल पानी फेरा है, बल्कि उनको खून के आंसू रुला दिए हैं। इन छह महीने में किसी एक भी फाइल पर अरविंद केजरीवाल के एज चीफ मिनिस्टर साइन नहीं हुए हैं। इससे ज्यादा नैतिक पतन और किसी का क्या हो सकता है कि आप काम तो कुछ नहीं कर रहे हैं एज चीफ मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं। और किस लिए बने हुए थे? ताकि शीश महल ना छोड़ना पड़े, परिवार को कहीं और दूसरे घर में जाकर के रहना ना पड़े। जो वकीलों की फौज आपने तैनात कर रखी है, खड़ी कर रखी है, राउज एवेन्यू कोर्ट से लेकर के हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक, सरकारी खजाने से जनता की गाढ़ी कमाई, पसीने की कमाई का जो टैक्स का पैसा है वो उनसे उनकी जेब भरते रहे वकीलों की। और दूसरे जो एक चीफ मिनिस्टर का प्रोटोकॉल होता है, अगर जेल में बंद है तो भाई एक प्रोटोकॉल तो फिर भी रहता है एक चीफ मिनिस्टर का, तो उस प्रोटोकॉल के हिसाब से। और तर्क क्या कि सब चूंकि गिरफ्तार इसलिए कराया गया कि एक विरोधी दल के मुख्यमंत्री को मोदी जी चलता कर सकें, इसलिए मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। और बाकी लोगों को भी अगर कोई गैर भाजपा मुख्यमंत्री को गिरफ्तार किया जाए, चाहे उसने कुछ भी कर दिया हो, कितने से कितना बड़ा घोटाला कर दिया हो, अगर उसको गिरफ्तार किया जाता है तो उसको इस्तीफा नहीं देना चाहिए, क्योंकि मोदी जी की मर्जी पूरी हो जाएगी। इतने सारे घोटाले मैंने आपको गिनाए हैं।
अब मैं आपको ये भी बता दूँ कि इस शराब घोटाले में मनीष सिसोदिया गिरफ्तार हुए। मनीष सिसोदिया से पहले विजय नायर गिरफ्तार हुए। विजय नायर भी, मनीष सिसोदिया भी करीब करीब डेढ़ पौने दो साल तक जेल में रहे हैं, बाद में जमानत मिली है। संजय सिंह गिरफ्तार हुए, छह महीने जेल में रहे हैं, तब उनको जमानत मिली है। केसीआर की बेटी के कविता, वो भी छह महीने से अधिक समय तक जेल में रही हैं। उनको 15 मार्च को गिरफ्तार किया गया था, अरविंद केजरीवाल को 21 मार्च को गिरफ्तार किया गया था। तो के कविता भी छह महीने के आसपास जेल में रही है, तब जमानत मिली है। इतने लोग एक केस में गिरफ्तार हुए और ये लोगों की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश कर रहे हैं। इन्होंने हर स्तर पर, हर अदालत में जाकर के जमानत के लिए, अंतरिम जमानत के लिए वकीलों की फौज खड़ी करके दस्तक दी है। पैसा पानी की तरह बहाया है कि किसी तरीके से जमानत मिल जाए, और जमानत नहीं मिली साहब, जमानत नहीं मिली। और कोर्ट ने अभी भी अगर अरविंद केजरीवाल को भी और दूसरे अभियुक्तों को भी जमानत दी है, अगर रिहा किया है, तो कड़ी शर्तों के साथ दिया है। ये देखिए, छह शर्तें हैं सुप्रीम कोर्ट की इनके ऊपर जो आयद हुई हैं, जो इनके ऊपर लगाई गई हैं। पहली शर्त ही ये थी, अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री कार्यालय नहीं जा सकेंगे। दूसरी शर्त, किसी भी सरकारी फाइल पर साइन नहीं करेंगे। तीसरी है, केस से जुड़ा कोई सार्वजनिक बयान नहीं देंगे। चौथी है, दस लाख रुपए का बेल बॉन्ड भरना होगा। पांचवी है, जांच में बाधा डालने या गवाहों को प्रभावित करने की कोशिश नहीं करेंगे। और छठा है, जरूरत पड़ने पर ट्रायल कोर्ट में पेश होंगे और जांच में सहयोग करेंगे। इतनी कड़ी शर्तों के साथ और 10 लाख का बेल बॉन्ड भरवाने के बाद ये बाहर आए हैं। तो अगर इतनी कड़ी शर्तें थी कि आप बतौर मुख्यमंत्री कुछ कर ही नहीं पाएंगे, आप कैबिनेट की मीटिंग नहीं ले सकते, आप किसी फाइल पर सिग्नेचर नहीं कर सकते, आप मुख्यमंत्री ऑफिस नहीं जा सकते, सचिवालय नहीं जा सकते, यानी बाहर आ गए हैं लेकिन मुख्यमंत्री के दायित्व पूरे नहीं कर सकते। तो एक होता है ना कि एक एक दबाव, पब्लिक का दबाव, और आप कितनी भी बेशर्मी दिखा लें, किसी भी तरह के बयान दे लें, लेकिन आप अगर जिस पद पर जमे हुए हैं, बने हुए हैं बेशर्मी के साथ, उस पद का कामकाज नहीं कर रहे हैं और भव्य महल जैसा जो आपने बना दिया है, शीश महल, उसमें आप ऐशो आराम के साथ रह रहे हैं, आपका परिवार भी रह रहा है, आप सिक्योरिटी भी लिए हुए हैं, यानी बिना कामकाज के आप चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं। तो जो आप राजनीति में कदम रखते हुए बड़ी-बड़ी ऊंची-ऊंची बातें करते थे, आदर्शवादी बातें, सिद्धांतों की बातें, हमें इतने बड़े घर की जरूरत क्या है जी, हमें सिक्योरिटी की जरूरत क्या है जी, मोटे-मोटे वेतन लेने की क्या जरूरत है जी, तो वो तो आपने ध्वस्त करके रख दी सारी की सारी। और अब चूंकि पब्लिक भी समझ चुकी है कि आपकी कथनी और करनी में कितना बड़ा अंतर है, आप खुद को कट्टर ईमानदार बताते हैं लेकिन कट्टर बेईमान निकले। आपने घोटाले किए हैं, भ्रष्टाचार किए हैं, आपको जमानत तक नहीं मिली, छह महीने हो गए, अब जाकर के जमानत मिल रही है और वो भी कड़ी शर्तों के साथ जमानत मिल रही है। और अदालत ने, किसी भी स्तर की अदालत ने यह भी नहीं कहा है कि आप पर कोई फेक चार्ज लगाए गए हैं या ये गलत मुकदमा है, ऐसा कुछ नहीं कहा किसी भी अदालत ने। यानी अदालतें भी मान रही हैं कि सीबीआई और ईडी ने जो जांच पड़ताल की है और जो दस्तावेज रखे हैं, तो आपने भ्रष्टाचार किया है, इसीलिए आपकी गिरफ्तारी हुई है। तो ऐसे में जबकि इनको दिखाई दे रहा है कि पंजाब की तेरह की तेरह सीटों पर चुनाव लड़ने के बावजूद केवल तीन सीट जीत पाए, हरियाणा में एक भी सीट नहीं जीत पाए, गुजरात में एक भी सीट नहीं जीत पाए, दिल्ली में एक भी सीट नहीं जीत पाए, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में 205 कैंडिडेट खड़े करके सिर्फ जमानत जब्त हुई, जमानत ही जब्त नहीं हुई, नोटा से भी 50 परसेंट कम वोट मिले। तो ऐसे में इनको समझ में आ रही है कि जनता इनको सबक सिखाने के लिए संकल्पित हो गई है। जनता भी ठगी हुई महसूस कर रही है कि हमने क्या सोच करके इनको वोट दिए थे और ये एक्चुअल में क्या निकले हैं। और अकेले यही नहीं निकले हैं, इनकी पूरी टीम। अभी ये सब जमानत पर बाहर आ रहे हैं। अमानतुल्लाह खान अंदर चले गए हैं, उसको भी ईडी ने गिरफ्तार किया है, मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार किया है, वक्फ बोर्ड की जमीन को औने पौने दामों में दे करके और अपना घर भरा है, संपत्ति बनाई है, देश में भी और विदेशों में भी।
तो ये सारे के सारे सत्ता में आने के बाद किस तरह की राजनीति कर रहे थे, किस-किस तरह के कृत्यों में लिप्त थे, ये जनता के सामने चीजें उजागर हो गई हैं। दूसरी बात, आखिरी बात, जो लोग कह रहे थे कि साहब ये तो बेशर्म होकर के जेल में बैठे हुए हैं, इस्तीफा दे नहीं रहे हैं, दिल्ली की जनता जो है वो परेशान हो रही है, घुट रही है, पिस रही है, मोदी सरकार क्यों नहीं इनकी सरकार को बर्खास्त कर देते हैं। और इसी तरह की बात ममता बनर्जी सरकार के बारे में भी कही जा रही है कि साहब मोदी सरकार पंगु क्यों बनी हुई है, डरपोक क्यों बनी हुई है। नहीं, ना डरपोक है ना पंगु है। और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में फुल पावर होती है, एलजी से या राज्यपाल से रिपोर्ट मंगाए, संविधान के अनुरूप काम नहीं कर पा रही है सरकार, ये प्ली दे करके वो किसी को भी बर्खास्त कर सकती है। अतीत में इंदिरा गांधी ने किए हैं ना ये पाप, पचास बावन सरकारों को तो अकेले इंदिरा गांधी ने ही बर्खास्त किया हुआ है, और कुल मिलाकर के तो कांग्रेसी सरकारों ने 80 से ज्यादा सरकारों को, चुनी हुई सरकारों को बर्खास्त किया है। नरेंद्र मोदी एक अलग तरह के प्राइम मिनिस्टर हैं साहब, वो इनको जनता की आँखों में पूरी तरीके से एक्सपोज होने देना चाहते हैं। ममता बनर्जी को भी देख लीजिए, पूरी तरीके से मुरझा गई हैं। तुनक मिजाजी और नखरा जिनकी नाक पर रखा रहता था, यहाँ तक कि नीति आयोग की बैठक में भी आपने देखा होगा, राजनाथ सिंह ने सिर्फ यही कहा था कि पाँच मिनट पूरे हो गए हैं ममता जी, और बस इसी बात पर पूरी मीटिंग का बाइकआउट करके और बाहर आकर के मीडिया में जो है पता नहीं क्या-क्या कह डाला उन्होंने। तो जो नाक पर मक्खी नहीं बैठने देती थी, वो अब अपने ही राज्यों के हड़ताली जूनियर डॉक्टरों का इंतजार करती हैं गेट पर खड़े होकर के कि वो बातचीत के लिए आए, और वो नहीं आ रहे हैं। इसी तरीके से अरविंद केजरीवाल अगर छह महीने बाद ही जेल से बाहर निकल करके इस्तीफा देने के लिए बाध्य हुए हैं, तो इसकी वजह यह है कि कोई नैतिकता का भाव जाग गया हो अंदर, ऐसा नहीं है। ये इस्तीफा भी एक नाटक है, एक पाखंड है और राजनीतिक दांव है कि चल जाए और लोगों की सहानुभूति किसी तरीके से मिल जाए तो शायद मैं तर जाऊँगा और किनारे लग जाऊँगा। एक जुआ है इनका, वरना ये इस्तीफा देने वाली चीज है नहीं। इस्तीफा देने को तैयार नहीं थे, अब इस्तीफा दे रहे हैं तो केवल इसलिए कि समझ चुके हैं कि लोग चले गए हैं इनके पास से, इनके पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक चुकी है। तो क्या इस्तीफे का नाटक नौटंकी करके, पाखंड करके उस खिसकी हुई ज़मीन को वापस ले सकते हैं क्या? बस ये संभावना तलाश करने के लिए इस्तीफा दिया गया है और कोई नैतिकता वैतिकता नहीं है या गैरत नहीं है, शर्म लिहाज नहीं है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।